आज की क्लास में हम कुछ ऐसे वर्ड्स के बारे में डिस्कस करेंगे जिनको आप adjectives के रूप में यूज कर लें चाहे adverb के रूप में यूज कर लें, उनका जो मीनिंग है और उनकी जो फॉर्म है वो सेम रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पहला शब्द लेते हैं। तो पहला शब्द है अलाइक। अलाइक को आप adjectives के रूप में यूज करेंगे या adverb के रूप में यूज करेंगे, इसका मीनिंग जो है या इसकी फॉर्म हमेशा सेम रहेगी। जैसे जब आप इसको adjectives के रूप में यूज करेंगे तो भी इसका मतलब होगा सिमिलर टू ईच अदर, और adverb के रूप में यूज करेंगे तो भी इसका मीनिंग होगा इन ए सिमिलर वे। जैसे एग्जांपल देखिए, the two brothers look alike, दोनों भाई एक जैसे दिखते हैं। यहाँ पर जो अलाइक है ये adjectives है। यहाँ पर ये जो adjectives है ये लिंकिंग वर्ब के बाद यूज हो रहा है। लुक जो है वो लिंकिंग वर्ब होती है और हम सब जानते हैं कि लिंकिंग वर्ब के बाद हम adjectives का प्रयोग करते हैं इसके कॉम्प्लीमेंट के रूप में। जब हम इसको adverb के रूप में यूज करेंगे तो इसका मीनिंग होता है इन ए सिमिलर वे, जैसे the two sisters dress alike. यहाँ पर जो अलाइक है ये adverb है, ये इस वर्ब को मॉडिफाई कर रही है। द टू सिस्टर्स ड्रेस, दोनों बहनें कपड़े पहनती हैं, हाउ, ठीक है, तो ये हाउ का रिप्लाई है। कैसे पहनती हैं? अलाइक, एक जैसे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, my teacher treats all the students alike. मेरे जो अध्यापक हैं वो सभी स्टूडेंट्स के साथ बर्ताव करते हैं। कैसे बर्ताव करते हैं? तो ये हाउ का आंसर है, ठीक है। कैसे बर्ताव करते हैं? एक जैसे बर्ताव करते हैं। तो यहाँ पर ये हाउ का रिप्लाई है, इसलिए यहाँ पे ये क्या है? adverb है। तो हम देख रहे हैं कि जो ये अलाइक वर्ड है, जब आप इसको adjectives के रूप में यूज करते हैं और adverb के रूप में यूज करते हैं तो इसका जो मीनिंग और इसकी जो फॉर्म है वो सेम बनी रहती है। नेक्स्ट वर्ड है डाउनटाउन। डाउनटाउन को जब आप adjectives के रूप में यूज करेंगे या adverb के रूप में यूज करेंगे, इसका मीनिंग होगा इन और to the central part of a city, ठीक है, शहर के सेंट्रल पार्ट में। जैसे जब हम इसको adjectives के रूप में यूज करेंगे तो एग्जांपल देखिए, we visited the fancy downtown boutique yesterday. कल हम एक फैंसी डाउनटाउन बुटीक में गए। तो यहाँ पर जो डाउनटाउन है ये इस बुटीक नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, ठीक है। बुटीक यहाँ पे नाउन है और ये डाउनटाउन यहाँ पे क्या हुआ? adjectives है, क्योंकि ये इस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। तो यहाँ पर ये डाउनटाउन जो है ये adjectives है, ठीक है। ये जो बुटीक थी ये कहाँ पे थी, मतलब कौन सी बुटीक में गए हम? डाउनटाउन। तो डाउनटाउन का मतलब जो सिटी के सेंट्रल पार्ट में थी। जब हम इसको adverb के रूप में यूज करेंगे तो भी इसका मीनिंग यही होगा। तो एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे आई वर्क डाउनटाउन, मैं कहाँ काम करता हूँ? मैं डाउनटाउन में काम करता हूँ। डाउनटाउन मतलब सिटी के सेंट्रल पार्क में, सिटी के सेंट्रल पार्ट में। तो यहाँ पे जो डाउनटाउन है ये वेयर का रिप्लाई है।
ठीक है, आई वर्क, मैं काम करता हूँ वेयर डाउनटाउन, तो यहाँ पर ये वेयर का रिप्लाई है, इसलिए यहाँ पर ये adverb का काम कर रहे हैं यहाँ पे। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो डाउनटाउन है हम इसको adjectives के रूप में यूज करते हैं या adverb के रूप में यूज करते हैं, इसका जो मीनिंग है और इसकी जो फॉर्म है वो सेम बनी रहती है। नेक्स्ट वर्ड है एक्स्ट्रा। एक्स्ट्रा को जब आप adjectives के रूप में यूज करते हैं या adverb के रूप में यूज करते हैं तो इसका मीनिंग होता है मोर या एडिशनल। जैसे एग्जांपल देखिए, do you need extra help, यहाँ पर हेल्प नाउन है और ये जो एक्स्ट्रा वर्ड है यहाँ पर ये इस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। तो यहाँ पर क्योंकि नाउन को मॉडिफाई कर रहा है तो नाउन को मॉडिफाई करने वाले सारे शब्द adjectives होते हैं, तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा है ये adjectives का काम कर रहा है। यहाँ पर extra help means more help या एडिशनल हेल्प। जब हम इसको adverb के रूप में यूज़ करेंगे तो देखिए इसको यूज़ कैसे करेंगे adverb के रूप में, they pay him extra to work nights, वे उनको रात में काम करने के लिए एक्स्ट्रा देते हैं। एक्स्ट्रा का मतलब एडिशनल, कुछ एक्स्ट्रा, कुछ एडिशनल, कुछ मोर, ठीक है ना, कुछ मोर मनी या कुछ मोर पे, इस प्रकार से पे करते हैं। तो यहाँ पर ऐड, ये जो एक्स्ट्रा है ये यहाँ पे adverb का काम कर रहे हैं। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि एक्स्ट्रा को जब हम adjectives या adverb के रूप में यूज़ करते हैं इसकी जो मीनिंग या उसकी जो फॉर्म होती है वो सेम रहती है। नेक्स्ट है फार। फार को जब हम adjectives या adverb के रूप में यूज़ करते हैं तो ये एक डिस्टेंस, जब हम adjectives के रूप में यूज़ करेंगे तो ये एक डिस्टेंस को रेफर करेगा, ठीक है। इस प्रकार से adverb के रूप में यूज़ करेंगे तो भी ये एक डिस्टेंस को रेफर करता है। जैसे the station is not far, station ज़्यादा दूर नहीं है। We can easily walk there, हम वहाँ पर आसानी से पैदल चलकर जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो फार है यहाँ पे, ये यहाँ पे adjectives है, क्योंकि लिंकिंग वर्ब के बाद यूज हो रहा है और लिंकिंग वर्ब के बाद हम adjectives का यूज करते हैं, तो यहाँ पर फार adjectives है। जब हम इसको adverb के रूप में यूज करेंगे तो देखिए कैसे करेंगे, she does not live far from here, वह यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं रहती है। तो यहाँ पर जो फार है इस वर्ब को मॉडिफाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो फार है क्योंकि ये वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है तो यहाँ पर ये adverb है। तो इस प्रकार से हम फार को भी adjectives और adverb दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। और जब हम इसको यूज़ करते हैं adjectives हो या adverb, दोनों तरह से हम इसको यूज़ करेंगे और यूज़ जब इसको करते हैं adjectives या adverb के रूप में तो इसकी मीनिंग और इसकी जो फॉर्म है वो सेम बनी रहती है। नेक्स्ट है फास्ट। फास्ट को जब हम adjectives या adverb के रूप में यूज़ करते हैं तो ये एक मूवमेंट को रेफर करता है, ठीक है। जैसे देखिए it was a fast train, तो यहाँ पर ट्रेन एक नाउन है और यहाँ पर जो फास्ट है ये इस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, तो फास्ट यहाँ पे क्या हुआ, adjectives. तो इस प्रकार से जब हम फास्ट को किसी नाउन से पहले यूज़ करते हैं तो ये adjectives होता है। जब हम इसको adverb के रूप में यूज़ करते हैं तो इसका मीनिंग यही होता है कि ये एक मोमेंट को रेफर करता है, जैसे डोंट ड्राइव फास्ट, गाड़ी तेज़ मत चलाओ। तो यहाँ पर जो फास्ट है ये इस वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, तो यहाँ पे फास्ट adverb है। तो इस प्रकार से हम फास्ट को भी adjectives या adverb दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। और जब हम इसको किसी भी तरह से यूज़ करें, adjectives के रूप में यूज़ करें, adverb के रूप में यूज़ करें, इसकी फॉर्म या इसकी मीनिंग में कोई परिवर्तन नहीं आता, इसकी फॉर्म या मीनिंग सेम रहती है।
नेक्स्ट वर्ड है इनसाइड। इनसाइड को हम adjectives या adverb दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। जब हम इसको adjectives के रूप में यूज़ करेंगे तो इसका मीनिंग होगा इनर पार्ट ऑफ समथिंग। जैसे एग्जांपल देखिए, my phone was in the inside pocket of my of my jacket. मेरा फ़ोन मेरे जैकेट के इनसाइड पॉकेट में है, ठीक है ना। तो यहाँ पर पॉकेट जो है ये नाउन है और ये जो इनसाइड है ये इस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। तो यहाँ पर क्योंकि ये किसी नाउन को मॉडिफाई कर रहा है और नाउन को मॉडिफाई करने वाले सारे शब्द adjectives होते हैं, तो यहाँ पर ये adjectives है। जब हम इसको adverb के रूप में यूज़ करेंगे तो इसका मीनिंग होगा इन और into a room, building, container और समथिंग सिमिलर, मतलब किसी चीज़ के अंदर। जैसे I will work inside, मैं अंदर काम करूँगा, तो I will work where, तो ये वेयर का रिप्लाई है, तो वेयर का रिप्लाई है तो इसका मतलब ये adverb है। नेक्स्ट देखिए, it is very cold inside, अंदर बहुत ठंड है, तो यहाँ पे इट इज़ वेरी कोल्ड, बहुत ठंड है, वेयर कहाँ पे ठंड है, इनसाइड, तो यहाँ पे इनसाइड adverb है। तो इस प्रकार से इनसाइड को भी हम adjectives या adverb दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आउटसाइड। आउटसाइड को जब हम किसी adjectives के रूप में यूज़ करेंगे तो ये किसी न किसी नाउन को मॉडिफाई करेगा। जैसे इस एग्जाम्पल को देखिए, there is an outside possibility that India will make it into the world cup. तो यहाँ पर जो पॉसिबिलिटी है ये नाउन है और यहाँ इस सेंटेंस में इस नाउन को मॉडिफाई करने वाला शब्द है आउटसाइड, तो आउटसाइड यहाँ पे क्या हुआ, adjectives. तो इस प्रकार से आउटसाइड यहाँ पे adjectives का काम कर रहा है। नेक्स्ट है, जब हम आउटसाइड को adverb के रूप में यूज़ करेंगे तो इसका मीनिंग होगा नॉट इन और not into a room, building, container और something similar but near it. Example देखिए, it is very cold outside. तो यहाँ पर जो आउटसाइड है ये adverb है, ठीक है। इट इज़ वेरी कोल्ड, बहुत ठंड है, कहाँ पे है, तो ये वेयर का रिप्लाई है, तो वेयर का रिप्लाई है, इसलिए यहाँ पे क्या हो गया, adverb. नेक्स्ट देखिए, आई विल वर्क आउटसाइड, मैं बाहर काम करूँगा, तो आई विल वर्क वेयर, तो यहाँ पर भी ये वेयर का रिप्लाई है, तो वेयर का रिप्लाई है, तो इसलिए ये क्या हो गया, adverb हो गया यहाँ पर भी। तो इस तरह से आउटसाइड को भी हम adjectives या adverb के रूप में यूज़ कर सकते हैं और adjectives या adverb किसी भी रूप में हम इसको यूज़ करें तो इसके मीनिंग और इसके फॉर्म में कोई चेंज नहीं होता है। नेक्स्ट है लॉन्ग। लॉन्ग का जब हम adjectives के रूप में यूज़ करते हैं तो ये एक दो पॉइंट्स के बीच में एक डिस्टेंस को रेफर करता है, ठीक है, या ये किसी लेंथ को रेफर करेगा। जैसे एग्जांपल देखिए, it was a long meeting, यह एक लंबी मीटिंग थी। तो यहाँ पे जो मीटिंग है ये यहाँ पे नाउन है और लॉन्ग जो है ये इस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है, तो यहाँ पर लॉन्ग क्या हुआ, adjectives हुआ। नेक्स्ट देखिए, her hair is very long, तो यहाँ पर जो लॉन्ग है ये यहाँ पे adjectives है क्योंकि ये लिंकिंग वर्ब के बाद यूज हो रहा है, तो ये adjectives है। नेक्स्ट देखिए, ही हैज़ लॉन्ग लेग्स, तो यहाँ पर जो लेग्स है ये नाउन है, नाउन नाउन को मॉडिफाई करने वाले शब्द adjectives होते हैं, तो यहाँ पर जो लॉन्ग है ये इस नाउन को मॉडिफाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये adjectives है। तो इस प्रकार से जहाँ ये इन, इन तीनों सेंटेंसेस में जो लॉन्ग वर्ड है ये क्या है, adjectives, ठीक है। लेकिन जब हम लॉन्ग को adverb के रूप में यूज करते हैं तो इसका मीनिंग होता है फॉर ए लॉन्ग टाइम। जैसे एग्जांपल देखिए, we have been working all day long, तो यहाँ पर लॉन्ग adverb है। नेक्स्ट है it was my long awaited journey, तो यहाँ पर जो लॉन्ग है ये इस पास्ट पार्टिसिपल को मॉडिफाई कर रहा है, तो यहाँ पर ये adverb है।
तो इस तरह से हम लॉन्ग को भी adjectives या adverb के रूप में यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है नेक्स्ट। जब हम नेक्स्ट को adjectives के रूप में यूज़ करते हैं तो इसका मीनिंग होता है आफ्टर द प्रेजेंट वन, मतलब जो वर्तमान में है उससे अगला। जैसे who will be the next president, अगला प्रेसिडेंट कौन होगा, मतलब जो इस समय प्रेसिडेंट है उससे बाद वाला प्रेसिडेंट कौन होगा। तो यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है ये यहाँ पे नाउन है, इस नाउन को मॉडिफाई करने वाला शब्द नेक्स्ट है, तो यहाँ पे नेक्स्ट adjectives का काम कर रहे हैं। नेक्स्ट देखिए adverb के रूप में जब हम इसको यूज़ करेंगे तो इसका मीनिंग क्या होगा, इमीडिएटली, इमीडिएटली आफ्टर। जैसे व्हाट हैपेंड नेक्स्ट, ठीक है ना, इसके बाद क्या हुआ, तो यहाँ पे जो नेक्स्ट है ये यहाँ पे adverb है। इसके अलावा हम नेक्स्ट को adverb के रूप में हम तब यूज़ करते हैं जब हम दो लोगों या वस्तुओं को डिस्क्राइब कर रहे हो, ठीक है ना। और ये जो दो लोग या दो जो वस्तुएँ हैं जिनको हम डिस्क्राइब कर रहे हैं ये बहुत ही एक दूसरे के वेरी क्लोज हैं और इनके बीच में कुछ नहीं होगा, तो हम इसको नेक्स्ट को हम adverb की तरह यूज कर सकते हैं। जैसे शी केम वे I and sat next to me, और मेरी बगल में बैठ गई। तो इसका मतलब एक जो स्पीकर है वो यहाँ ऐसे बैठी थी और दूसरी ये बता रही है कि कोई भी दूसरी लड़की आई और इसके नेक्स्ट टू मतलब इसके बगल में बैठ गई, इनके बीच में कुछ नहीं था, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम दो पर्सनस को यहाँ पे डिस्क्राइब कर रहे हैं, दो पीपल को डिस्क्राइब कर रहे हैं, ठीक है, और इन दोनों के बीच में कुछ नहीं है और ये बिल्कुल क्लोज है। तो ऐसे में हम यूज़ करेंगे नेक्स्ट टू मी, और जब यहाँ पे हम नेक्स्ट टू मी यूज़ करेंगे तो यहाँ पे नेक्स्ट क्या होगी, एक adverb. नेक्स्ट है ओवरसीज़। ओवरसीज़ का मतलब है दूसरे देश में या दूसरे देशों में। तो जब हम इसको adjectives के रूप में यूज़ करेंगे तो ये किसी न किसी नाउन को मॉडिफाई करेगा, तो नाउन के रूप में मॉडिफाई करेगा। तो चलिए एक सेंटेंस लेते हैं, जैसे there are a lot of overseas students studying in at our college. हमारे कॉलेज में बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ओवरसीज़ हैं, मतलब ओवरसीज़ स्टूडेंट्स का मतलब क्या हुआ, जो दूसरे देशों के हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या हो गया, नाउन, और ओवरसीज़ जो है ये इस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। यहाँ पर ये बता रहा है विच स्टूडेंट्स, तो विच स्टूडेंट्स ओवरसीज स्टूडेंट्स, मतलब जो दूसरे देशों से आए हुए हैं। तो यहाँ पर ये ओवरसीज़ adjectives है। नेक्स्ट देखिए, I wanted to go to an overseas university. मैं एक ओवरसीज़ यूनिवर्सिटी जाना चाहता हूँ, मतलब मैं एक फॉरेन यूनिवर्सिटी जाना चाहता हूँ जो दूसरे कंट्री में उस यूनिवर्सिटी में जाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे यूनिवर्सिटी क्या हो गया, नाउन हो गया। इस नाउन को मॉडिफाई करने वाला वर्ड क्या बन गया, ओवरसीज़। तो ओवरसीज़ यहाँ पे क्या हो गया, adjectives हो गया, क्योंकि इस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। तो यहाँ पे ये adjectives. तो इस प्रकार से हम ओवरसीज़ को adjectives के रूप में यूज़ कर सकते हैं। जब हम इसको adverb के रूप में यूज़ करेंगे तो इसका मीनिंग हो जाएगा इन या टू अदर कंट्री या कंट्रीज़। जैसे the company does not have enough money to invest overseas. Company के पास ज़्यादा धन नहीं है इन्वेस्ट करने के लिए, लेकिन कहाँ पर इन्वेस्ट करने के लिए, ओवरसीज़। तो ये वेयर का रिप्लाई है। तो यहाँ पर वेयर का रिप्लाई है, तो यहाँ पे ये किस रूप में यूज हो रहा है इस सेंटेंस में, adverb के रूप में। तो इस प्रकार से ओवरसीज़ को भी हम adjectives या adverb के रूप में यूज़ कर सकते हैं। और जब हम इसको adjectives या adverb के रूप में यूज़ करते हैं तो इसका मीनिंग लगभग सेम सा होता है और इसकी फॉर्म भी सेम होती है। नेक्स्ट है पास्ट।
पास्ट को हम adjectives या adverb दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। जब हम इसको adjectives के रूप में यूज़ करेंगे तो इसका मीनिंग होगा बीता हुआ, ठीक है, जो बीत चुका है, जो समय, उसको रेफर करते हैं। जैसे I have been walking three miles a day for the past thirty years, मैं पिछले तीस सालों से एक दिन में तीस मील चलता आ रहा हूँ। तो यहाँ पे कौन से थर्टी ईयर्स, जो पास्ट मतलब जो बीत चुके हैं। तो यहाँ पर जो पास्ट वर्ड है ये यहाँ पे adjectives का काम कर रहा है। जब हम इसको adverb के रूप में यूज़ करेंगे तो इसका मतलब होगा थोड़ा आगे, ठीक है ना, further than further further than a particular point, तो थोड़ा सा आगे। जैसे I live in I live on station road, मैं स्टेशन रोड पे रहता हूँ, just past the post office, जो पोस्ट ऑफिस से थोड़ा आगे है। तो यहाँ पर जो पास्ट है ये यहाँ पे adverb है, ठीक है। हम इसको टाइम बताने के लिए भी adverb के रूप में यूज करते हैं, जैसे it is half past three, तो यहाँ पे जो पास्ट है ये टाइम बताने के लिए यूज हुआ है। यहाँ पे it is half past three, half past three का मतलब है तीन बजकर तीस मिनट, ठीक है। तो यहाँ पे पास्ट क्या हो गया, adverb. तो इस प्रकार से हम पास्ट को भी adjectives या adverb के रूप में यूज करते हैं, तो इसकी फॉर्म या इसकी मीनिंग में कोई अंतर नहीं होता है। नेक्स्ट है स्ट्रेट। अब स्ट्रेट का मतलब है सीधा, तो हम स्ट्रेट को भी adjectives या adverb के रूप में जब यूज करते हैं तो इसके फॉर्म या इसके मीनिंग में कोई चेंज नहीं आता है। जैसे स्ट्रेट को जब हम adjectives के रूप में यूज़ करेंगे तो ये किसी ना किसी नाउन को मॉडिफाई करेगा। जैसे can you draw a straight line, तो यहाँ पे लाइन यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे लाइन नाउन है, इस नाउन को मॉडिफाई करने वाला शब्द स्ट्रेट, तो स्ट्रेट यहाँ पे क्या हो गया, adjectives. जब हम इसको adverb के रूप में यूज़ करेंगे तो इसका मतलब होगा कंटिन्यूइंग इन वन डायरेक्शन, एक ही डायरेक्शन में कंटिन्यूइंग, ठीक है ना, कोई भी चीज़ एक ही डायरेक्शन में जो जारी होती है तो वहाँ पे हम इसको इसको adverb के रूप में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो continuing in one direction without bending और कर्विंग इमीडिएटली, मतलब ये जो एक डायरेक्शन में जो जा रही है कोई भी चीज़ तो ये बेंड नहीं होनी चाहिए, कर्व नहीं होनी चाहिए, ठीक है। जैसे गो स्ट्रेट, सीधे जाओ, तो यहाँ पर स्ट्रेट एक adverb है। नेक्स्ट देखिए I go home, I got home and went straight to bed, मैं घर पहुँचा और सीधा बिस्तर पर चला गया, तो यहाँ पे स्ट्रेट adverb है। We will go straight to the party after dinner, हम डिनर के बाद सीधे पार्टी में जाएंगे, तो यहाँ पे स्ट्रेट adverb है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम स्ट्रेट को भी adjectives या adverb के रूप में यूज कर सकते हैं। Thanks for watching this video, happy learning, bye bye.